हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 9 सितंबर से लेकर 15 सितंबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है या तो इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपकी क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज रह रही हैं या फिर कोई इंसान है आपके पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट में उनकी क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज रह रही हैं। अब बहुत सारे एरीज सोच रहे होंगे कि मैम ये क्वीन ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज क्या होती हैं। क्वीन ऑफ सोर्ड्स मतलब या तो आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, इमोशनल नहीं होना चाह रहे हैं, सेंटिमेंटल नहीं होना चाह रहे हैं और एक स्ट्रेटजी प्लानिंग बनाते हुए हर काम को कर रहे हैं, या फिर कोई इंसान है अगेन आपके प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में जो इस तरीके से आपको चीज़ों को डील करने के लिए कह रहे हैं। और देखिए कुछ के लिए बॉस भी हो सकते हैं, कुछ के लिए कुलीग कोवर्कर भी हो सकते हैं और जो भी हैं कहीं ये भी हो सकता है कि वो बहुत ही इंटरफेयरिंग हो रहे हैं, थोड़ा डोमिनेट कर रहे हैं आपको और बहुत उनकी इन्वॉल्वमेंट किसी भी चीज़ में रहती हुई दिख रही है। देखिए ये जनरल रीडिंग है, कुछ के लिए पॉजिटिव होगा, कुछ के लिए नेगेटिव होगा, but queen of swords is not a negative card, तो कुछ भी खराब नहीं होता हुआ दिख रहा है। कभी-कभी होता है ना प्रोफेशनल फ्रंट में कोई कुलीग है जो बहुत ज़्यादा हमारी चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहा है, अगेन पॉजिटिव तरीके से या कुछ के लिए नेगेटिव तरीके से, और नेगेटिव तरीके से होगा तो जाहिर सी बात है उनकी इंटरफेरेंस होगी जो आपको किसी लेवल पे बॉदर करेगी, या बॉस बहुत ज़्यादा you know dominate कर रहे हैं या फिर बहुत स्ट्रेटजी स्ट्रेटेजिकली आपके साथ चल रहे हैं। तो देखिए कुछ भी हो सकता है और अगर आपकी हैं तो आप खुद से ही इस तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the empress का कार्ड है और देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए फीमेल के कार्ड्स हैं, तो कहीं किसी फीमेल का इन्फ्लुएंस या फिर मेल भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं उनका इन्फ्लुएंस रहता हुआ दिख रहा है। हालांकि देखिए पर्सनल फ्रंट में एम्प्रेस बहुत ही एक ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करती है। Empress is my favourite card क्योंकि ये कार्ड लव, लग्जरी, कंफर्ट सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है और एरीज आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक कुछ इस तरीके की ही एनर्जीज रह रही हैं। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो हो सकता है कुछ बहुत बड़ा नहीं है, छोटा मोटा या इक्का दुक्का लोगों के लिए कोई बड़ी चीज़ भी हो सकती है जो आपको बहुत कंफर्ट दे रही है या फिर ओवरऑल आप बहुत कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। देखिए अगर वेकेशन पे जा रहे हैं तो हो सकता है जिस होटल में आप रह, रह रहे हैं उसके आसपास बहुत ब्यूटीफुल You know nature है, नेचर का व्यू है, बहुत ही लग्जूरियस है, बहुत ही कंफर्टेबल है, या फिर आप अपने घर में कोई ऐसा सामान खरीदना चाह रहे हैं, आप अपने घर को थोड़ा सा you know renovate कर रहे हैं और ज़्यादा ब्यूटीफुल बना रहे हैं, या you know आप शॉपिंग कर रहे हैं ब्रांडेड आइटम्स की और कहीं लाइफस्टाइल लग्जरी कंफर्ट पे आप ज़्यादा खर्च करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि एम्प्रेस Tarot में मदर होती हैं। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है, अगेन मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं, जिनकी बड़ी मदरली, बड़ी नर्चरिंग सी एनर्जीज़ हैं, उनकी तरफ से एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत या तो आपको मिल रहा है या फिर आप ऐसा किसी भी इंसान के लिए अपने पर्सनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल आपको पर्सनल फ्रंट जाता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है इसी तरीके किस, के किसी इंसान से अगेन जो बहुत ही लविंग केयरिंग है, उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है, आप बहुत लव्ड फील कर रहे हैं, या फिर किसी के लिए अगेन मैं कहूँगी आप बहुत लविंग और केयरिंग हो रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए म्यूटेबल मून का कार्ड है। ये कार्ड कहता है nothing is yet set in stone. तो बहुत ही क्लियर मैसेज है कि कुछ भी पत्थर की लकीर पे नहीं लिखा हुआ है, तो फिक्सेटेड होके चीज़ों को ना डील करें। और देखिए ये एनर्जी ज़्यादा या फिर ये गाइडेंस ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही है, क्योंकि सोर्ड्स के cards at times you know rigid fixated हो जाते हैं, उनको क्लैरिटी चाहिए होती है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि इस कार्ड के हिसाब से थोड़े से फ्लेक्सिबल रहें, रिजिड और फिक्सेटेड किसी भी चीज़ को लेकर ना हो। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो किसी का इंतज़ार रह रहा है या फिर जो भी इस वीक हो रहा है वो आपके लिए इतना अहम नहीं रह रहा है। Long term planning, future goals पे आप ज़्यादा अटेंशन देते हुए दिख रहे हैं। तो सबसे पहले इंतज़ार की बात करें तो ये इंतज़ार भी सब Taurus के लिए डिफर रहेगा अगर रह रहा है तो, क्योंकि जैसे कि अभी बताया कुछ के लिए फ्यूचर गोल्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह रहे हैं। तो देखिए अगर इंतज़ार कर रहे हैं तो कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पीछे आपने किसी चीज़ को लेकर बहुत एफर्ट किया, उसके आउटकम का वेट कर रहे हैं, उसके रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में अचीव करना चाहते हैं उसके लिए सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। और अगर फ्यूचर गोल्स पे फोकस कर रहे हैं तो ये भी सबके लिए डिफर करेगा। इनफैक्ट जो भी आपका गोल है, जो भी आप अचीव करना चाहते हैं, उसी से रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी लॉन्ग टर्म प्लानिंग आप ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं।
ऑल इन ऑल ये वीक न्यूट्रल रहता हुआ दिख रहा है, कुछ बहुत ग्रेट भी नहीं होता हुआ दिख रहा है, कुछ ख़राब भी नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मैजिशियन रिवर्स का कार्ड है। अब देखिए मैजिशियन रिवर्स कहीं चालाकी, चुस्ती और एक manipulation in a negative way की बात करता है। अभी आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं और कोई इंसान भी हो सकते हैं आपके पर्सनल फ्रेंड में, और अगर कोई इंसान है तो थोड़ा सा कॉशियस रहें। ज़रा सा भी आपको डाउट हो किसी भी इंसान पे कि वो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, उनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक नहीं हैं, तो आप कॉशियस हो जाएं, अलर्ट हो जाएं और अवेयरनेस में तो आप रहें रहें। और अगर आपकी ऐसी एनर्जीज़ हैं तो भी थोड़ा सा चेक कर लें, क्योंकि देखिए जब भी, भी हम इन एनर्जीज़ के साथ चीज़ों को डील करते हैं, एक शॉर्ट टर्म गेन हमें ज़रूर होता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए फिर हम परेशान होते हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है या तो किसी चीज़ को लेकर ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं या फिर अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, और दोनों ही सिनेरियो में इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ हम अचीव करना चाहते हैं, कोई भी काम हम करना चाहते हैं, कॉन्फिडेंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन जैसे ही हम ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं ना, तो फिर हम उस टाइम चाहे ना देख पाएँ, लेकिन हम आगे चल के परेशान होते हैं। मैकबेथ शेक्सपियर का एक प्ले है, उसमें बहुत क्लियरली लिखा हुआ है, over confidence leads to destruction. तो फिर से कहूँगी, अगर आपको लगे कि आप ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं तो इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, और अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं तो भी चेक करके करेक्ट करें। ऑल इन ऑल देखिए अगेन मैं कहूँगी कुछ ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट थोड़ा सा एक अवेयरनेस में रहना इस वीक आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। हो सकता है कोई इंसान आपका एडवांटेज लेना चाहे, कोई इंसान आपको अपने किसी मकसद के लिए यूज़ करना चाहे। अब ये वर्ड सुनने में बड़े ही ख़राब लगते हैं, कभी-कभी हमारे ही लव्ड वंस होते हैं जो हमें बहुत प्यार मोहब्बत से मैनिपुलेट कर रहे होते हैं और अपने फ़ायदे के लिए हमसे बात कर रहे होते हैं। तो इसी तरीके की छोटी-मोटी एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं। और मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप अवेयर रहेंगे, कॉशियस रहेंगे, अलर्ट रहेंगे, तो आप इन चीज़ों को देख पाएंगे और ख़ुद को प्रोटेक्ट कर पाएंगे। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए न्यू मून इन Taurus का कार्ड है और ये कार्ड कहता है प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड। तो जो भी आप कर रहे हैं, हो सकता है उसका आउटकम, उसका रिजल्ट इस वीक आप नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन आगे चलकर एक प्रॉस्परस एनर्जीज आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये दोनों ही फ्रंट्स के लिए हो सकती है गाइडेंस, लेकिन ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि आप लॉन्ग टर्म गोल्स पे फोकस कर रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है seven of pentacles. I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो किसी गहरी सोच में रहती हुई दिख रही हैं। उनके सामने किसी चीज़ की एक ढेरी पड़ी हुई है और उसको देखते जा रहे हैं। हालांकि देखिए इस कार्ड में ये ढेरी मनी की है और इसी से रिलेटेड अगर आपके लिए हम देखें तो हो सकता है जो भी अभी तक आपने अपने प्रोफेशनल फ्रंट में अचीव किया, अर्न किया, एंड यहाँ पर अचीव करना, अर्न करना सिर्फ मनी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, अपनी हार्ड वर्क से, अपनी मेहनत से जिस भी मकाम पे आप पहुँचे हैं उस मकाम से अब आपको आगे क्या डायरेक्शन लेनी चाहिए, इसी से ही रिलेटेड या फिर कोई भी और चीज़ से रिलेटेड एक गहरी सोच आपके मन में रहती हुई दिख रही है। और हो सकता है कि कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस भी आपको लेने हैं और ये डिसीजन, ये चॉइसेस इतने आसान नहीं हो रहे हैं और इन्हीं से रिलेटेड आप सोच रहे हैं, या फिर अदरवाइज भी मैं कहूँगी कि you know आगे आपको क्या डायरेक्शन लेनी चाहिए। जो भी आप कर रहे हैं आपको ऐसे ही इसको करते जाना चाहिए या फिर थोड़ा सा चीज़ों को ट्विस्ट करना चाहिए, राइट टर्न लेना चाहिए, लेफ्ट टर्न लेना चाहिए। आखिर you know जिस भी पॉइंट पे आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में हैं उस पॉइंट से आपको आगे क्या करना चाहिए, इसी से रिलेटेड एक सोच, एक प्लानिंग आप करते हुए दिख रहे हैं। So seven of pentacles is not a negative card, यानी कि कुछ भी गलत नहीं हो रहा है लेकिन कुछ भी बहुत ग्रेट भी नहीं हो रहा है। इनफैक्ट एक प्लानिंग रहती हुई दिख रही है और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी होती है। कुछ भी हम कर रहे हों पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट में, जब तक हम अपना होमवर्क अच्छे से नहीं करते हैं, हम प्लानिंग अच्छे से नहीं करते हैं, तब तक हम अच्छे से उस चीज़ को you know achieve भी नहीं कर पाते हैं। इश्यूज़ मसले रहते हैं। हमारा होमवर्क अच्छा होता है तो फिर इश्यूज़ मसलों को हम अवॉइड करते हैं। तो जो भी आप कर रहे हैं उसका एक डायरेक्ट आउटकम इस वीक हो सकता है आपको ना मिले, लेकिन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, स्टेप है जो भी चाह रहे हैं उसको अचीव करने के लिए। सो इस तरीके से देखें तो ये वीक ठीक जा रहा है, लेकिन अगर आप किसी कॉन्क्रीट रिजल्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इस वीक नहीं आपको उस तरीके से मिलता हुआ दिख रहा है। और ज़्यादा ये कार्ड आपकी एनर्जीज बता रहा है कि you know आप एक प्लानिंग कर रहे हैं, आप किसी सोच में रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा इमोशनल, सेंटिमेंटल किसी चीज़ को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। अब फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफर करेगा। ओवरऑल के लिए देखिए बहुत एक लव केयर महसूस कर रहे हैं, मूड स्विंग्स हो रहे हैं और इमोशंस आपके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी हो रहे हैं। आप लॉजिकली माइंड से चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं और कहीं बहुत एक अटैचमेंट, फिर से कहूँगी बहुत लव केयर आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है। एट टाइम्स होता है कि हमारे घर में ही अगर थोड़ी सी रेनोवेशन हो रही है या फिर हम चेंज कर रहे हैं, बहुत एक अटैचमेंट हम महसूस करते हैं और हमें थोड़ा सा You know बुरा भी लगता है, बुरा not in a negative sense but yes you know attachment होती है, हम नहीं शिफ्ट करना चाहते हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफर करेगा। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जांपल दे रही हूँ किस तरीके से you know आप इमोशनल हो रहे हैं, क्योंकि Queen of Cups is again not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं हो रहा है। लेकिन क्या होता है ना, जब हम बहुत इमोशनल हो जाते हैं तो हम खुद को ही परेशान करते हैं, हम खुद को ही टॉर्चर करते हैं और हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता है। हम अपने आप को जस्टिफाई करते हैं कि भाई हम तो बहुत प्यार करते हैं, बट हमें पॉज करके इस चीज़ को समझना चाहिए कि ओवर इमोशनल होना, ओवर लव केयर किसी भी चीज़ के लिए रखना, भले ही वो नॉन लिविंग थिंग हो या लिविंग थिंग हो, हमें परेशान करती है। और जब हम सिर्फ दिल से काम लेते हैं तो भी हम परेशान होते हैं, सिर्फ माइंड से काम लेते हैं तो भी परेशान होते हैं। तो आइडियल सिचुएशन होती है हार्ट और माइंड का बैलेंस, और ये इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आपने इस चीज़ का ख्याल रखा ये वीक ठीक जाएगा, लेकिन अगर आप अपनी इमोशंस और फीलिंग्स के गुलाम बन गए, यानी कि आपने उनको अपने ऊपर हावी होने दिया, तो फिर आप परेशान होंगे। एंड ट्रस्ट मी, कोई मेजर रीज़न नहीं है होगा, you know आपकी परेशानी का कोई भी कॉन्क्रीट रीज़न नहीं रहता हुआ दिख रहा है। सिर्फ जैसे बोलते हैं ना कि सेल्फ केयर नहीं कर रहे हैं, सेल्फ लव नहीं कर रहे हैं, सेल्फ को प्रायोरिटाइज नहीं कर रहे हैं, इस वजह से इश्यूज मसले रह रहे हैं। और अगर फिर से कहूँगी, आपने सेल्फ को प्रायोरिटाइज करा, सेल्फ लव सेल्फ केयर पे अटेंशन दी, तो ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन कैप्रिकॉन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है your hard work is paying off. तो जिस भी चीज़ के लिए आप एफर्ट करेंगे डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा, और अगर पीछे किया है तो उसका रिजल्ट आपको मिल रहा है। अब देखिए, मैं दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड से इस चीज़ को कंबाइन करूं तो कहीं पर्सनल फ्रंट में इतने इमोशनल हो रहे हैं कि देख ही नहीं पा रहे हैं इस रिजल्ट को, और प्रोफेशनल फ्रंट में तो देखिए प्लानिंग कर रहे हैं, तो मुझे लग रहा है ये तो बहुत ज़रूरी एस्पेक्ट होता है। तो खासकर ये जो गाइडेंस है, एडवाइस है, पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। आपके सामने रिजल्ट्स हैं, आपके सामने आउटकम है, बट अगर आप बहुत दिल से चीज़ों को डील करेंगे नहीं देख पाएंगे। और कहीं देखिए ये कार्ड हो सकता है आपको सिंपली मैसेज भी दे रहा हो, अगर आप परेशान हो रहे हैं कि भाई आपको आउटकम ही नहीं मिल रहा, आपको रिजल्ट ही नहीं मिल रहा, आपने इतनी मेहनत करी है, तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। सबसे पहली चीज़ पेंटिकल्स का कार्ड है, रिवर्स है, तो कहीं मनी पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि प्रोफेशन में ना ये सब चीज़ें तो रहती ही रहती हैं। और मैंने बहुत ज़ोर देकर कहा छोटे मोटे इश्यूज़, इक्का दुक्का के लिए कोई बड़े भी रह सकते हैं। और एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है आपकी पेमेंट डिले हो रही है, हो सकता है जितना प्रॉफिट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे आपको इस वीक लग रहा है कि भाई उतना प्रॉफिट नहीं होगा या फिर नहीं हो रहा है। आपसे किसी ने उधार लिया था और आप एक्सपेक्ट कर रहे थे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस वीक वो आपके पैसे वापस कर देंगे और आपको वापस पैसे नहीं मिल रहे हैं। अब देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट लेवल पे मनी पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। दूसरी बात, ये कार्ड टीम वर्क की बात करता है, तो कहीं टीम वर्क से रिलेटेड भी अगेन छोटे मोटे इश्यूज मसले रहेंगे। जैसे कि you know आप जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं उनके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, या फिर you know वो आपकी बात को नहीं समझ रहे हैं, नहीं मान रहे हैं, अपने तरीके से काम कर रहे हैं या फिर उतना एफिशिएंटली काम नहीं कर रहे हैं, तो इस तरीके की भी छोटे मोटे इश्यूज रहेंगे। फिर से ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे। और कहीं देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशन से रिलेटेड you know या फिर मैं कहूँगी जो भी गोल आप अचीव करना चाहते हैं उसी से रिलेटेड कॉन्क्रीट डिस्कशंस जो भी लोग हैं आपके प्रोफेशन में उनसे करना चाहते हैं, एक कॉन्क्रीट आउटकम चाहते हैं, लेकिन कहीं उन डिस्कशंस का एक कॉन्क्रीट आउटकम नहीं निकलता हुआ दिख रहा है। तो देखिए three of pentacles is not a negative card, in fact it is a positive card, क्योंकि रिवर्स है तो जो भी चीज़ें ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है उससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रहेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में एक मूवमेंट, एक शिफ्ट, एक चेंज रहता हुआ दिख रहा है। अब फिर से ये जनरल रीडिंग है तो ये मूवमेंट, शिफ्ट, चेंज सबके लिए डिफर करेगा। सबसे पहली चीज़ लिटरली अगर हम देखें तो या तो आप इस वीक ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल करना चाह रहे हैं, या फिर किसी भी तरीके से change of place, change of location, change of residence हो रहा है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि you know आप विद इन द सिटी बहुत ज़्यादा एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा you know आप का टू एंड फ्रो हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है out of the city, out of the country travel कर रहे हैं, एंड पीछे किसी भी चीज़ में अगर आप स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो उसमें से इस वीक आप बाहर निकल रहे हैं। इनफैक्ट पीछे जो भी चैलेंजेस आप महसूस कर रहे थे, कहीं उनमें से अगेन मैं कहूँगी आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। आगे क्या होगा ये हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन एक ट्रांजिटरी पीरियड ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। होता है ना, हमने एक चीज़ को छोड़ा और जहाँ हमने जाना है या फिर जो हमें चाहिए वो तो अभी हम नहीं मिला, या फिर उस जगह तो हम नहीं पहुँचे, लेकिन जो बीच का एक सफ़र है ना, एक जगह से निकले अब दूसरी जगह जाना है, तो उस तरीके की एनर्जीज ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। All in all personal front के लिए भी नेगेटिव कार्ड नहीं है। Six of swords is a neutral card और कहीं फिर से मैं कहूँगी एक मूवमेंट, एक शिफ्ट, आगे बढ़ने की बात करता है और उसी तरीके की एनर्जीज रहेंगी। जनरल रीडिंग है तो कुछ के लिए इमोशनल मेंटल लेवल पे हो सकता है एक मूवमेंट शिफ्ट आ रही है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि इमोशनली किसी चीज़ में स्टक थे, इमोशनली you know किसी चीज़ में बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो उसमें से बाहर निकल रहे हैं, या फिजिकल लेवल पे भी आपको लग रहा था मूवमेंट ही नहीं हो रही, स्टैगनेंट हो गई हैं चीज़ें, तो उसमें से बाहर निकल रहे हैं। अगेन जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा सबके लिए डिफर करेगा। एंड यस, ये आप लोगों के लिए प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है फुल मून और ये कार्ड कहता है सरेंडर टू द डिवाइन. तो देखिए, जितना हम जिन भी गॉड को मानते हैं उन पे फेथ करके, सरेंडर करके चीज़ों को डील करते हैं, उतना ही हम अपनी ज़िंदगी को आसान करते हैं। जब हम हर चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, हर चीज़ को अपने तरीके से चलाने की कोशिश करते हैं और हमें लगता है कि बस हम ही हैं जो कर रहे हैं, हम बहुत परेशान होते हैं। और जब हम अपना बेस्ट देते हैं और आउटकम से ज़्यादा अटैच नहीं होते हैं, आउटकम को यूनिवर्स पे छोड़ देते हैं, तो फिर हमारी लाइफ भी इजी रहती है और हम परेशान भी नहीं होते हैं। गीता में लिखा हुआ है ना, कर्म करो फल की इच्छा ना करो, और यही इस कार्ड का आप लोगों के लिए मैसेज है। तो इस चीज़ का ज़रूर इस वीक आप ख्याल रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करता है। क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो हो सकता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से प्रोफेशनल फ्रंट में एंडिंग बिगनिंग को लेकर छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं, या फिर जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, आप कर रहे हैं, वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय, वो एक सेटिस्फेक्शन आप नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इन्हीं सब चीज़ों के लिए, सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि you know आपके मन का काम नहीं है, यानी कि जो भी काम कर रहे हैं अगेन उसको इतना एंजॉय नहीं कर रहे हैं, आपको करना पड़ रहा है क्योंकि आपका काम है, आपका प्रोफेशन है। और कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन वो सेटिस्फेक्शन आपको नहीं मिल रही है, या फिर जैसे कि अभी मैंने आपको बताया एंडिंग बिगनिंग से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं, या तो आप किसी चीज़ को एंड करके नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, या फिर कोई चीज़ एंड हो रही है और नई बिगनिंग हो रही है और आप कहीं इतना एडजस्ट उस चीज़ के साथ नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए Ace of Cups is a very very positive card, लेकिन रिवर्स है तो कहीं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रहेंगे और बहुत हद तक हमारे ऊपर भी डिपेंड करता है कि हम चीज़ों को कैसे डील कर रहे हैं। आप अगर बहुत इमोशनल हो रहे हैं किसी भी चीज़ को लेकर, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं, तो इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जो भी इश्यूज मसले हो रहे हैं वो कहीं ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल भी होने की वजह से रह सकते हैं, या फिर हो सकता है आप बहुत फन, मज़ा, मस्ती के तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, उतनी फ़न, मज़ा, मस्ती आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं रह रही है। तो देखिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आएँ। और फिर से मैं कहूँगी अगर आप थोड़ा सा भी हार्ट और माइंड का बैलेंस रखते हैं इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे। लेकिन अगर आप ओवर इमोशनल हो गए, सेंटिमेंटल हो गए और आपने प्रोफेशनल फ्रंट में दिल से काम किया, दिल से चीज़ों को डील किया, तो आप परेशान होंगे। तो इस चीज़ का आप ख्याल ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। सबसे पहली चीज़, ये कार्ड स्पीड की बात करता है और दूसरी चीज़ स्पीड के साथ मूवमेंट की बात करता है। तो या तो आप किसी चीज़ को लेकर बहुत जल्दबाजी में हैं, बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं, या फिर पीछे किसी चीज़ में बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे और इस वीक कहीं उसमें से सडनली आप बाहर निकल रहे हैं, या किसी भी लेवल पे सडन चेंजेस इस वीक रह रहे हैं। और दूसरी बात, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि ये कार्ड मूवमेंट की बात करता है, तो लिटरली कुछ के लिए हो सकता है सडनली ट्रैवल you know आपकी हो रही है, या फिर आप ट्रैवल प्लान कर रहे हैं और कहीं बहुत क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। इस वीक आप पर्सनल फ्रंट में बिल्कुल भी इमोशनल नहीं हो रहे हैं और प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं। तो देखिए थोड़ा सा उल्टा होता हुआ दिख रहा है। नॉर्मली क्या होता है, प्रोफेशनल फ्रंट में हम थोड़े से लॉजिकल होते हैं और पर्सनल फ्रंट में इमोशनल होते हैं, लेकिन फिर से कहूँगी आपके साथ उल्टा हो रहा है। तो ओवरऑल ही देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। और दूसरी चीज़ पर्सनल फ्रंट में ख्याल रखें कि आप अपना कम्युनिकेशन ठीक रखें। हो सकता है आप बहुत ब्लंट हो रहे हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं, थोड़ा सा सरकास्टिकली भी बात कर रहे हैं।
और इसकी वजह से भी इश्यूज मसले हो सकते हैं। फिलहाल सडन चेंजेस नटशेल में पर्सनल फ्रंट में रह सकते हैं, क्योंकि वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा मैं नहीं कहूँगी, लेकिन छोटे मोटे चेंजेस रहेंगे और एक बहुत स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपनी स्पीड, जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें स्पीड से आगे बढ़ रही हैं उनके साथ मैच करना चाह रहे हैं, या फिर आप बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं और चीज़ें एक्सटर्नल लेवल पे इतनी तेज़ नहीं हैं, तो कहीं you know एक फ्रस्ट्रेशन हो रही है आपको। ये जनरल रीडिंग है, फिर से कहूँगी थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन Knight of Swords is a neutral card और जो भी इसकी एनर्जीज हैं मैंने बहुत क्लियरली आपको बताया, तो इसी तरीके से आपके पर्सनल फ्रंट में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फर्स्ट क्वार्टर मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है your commitment is being tested. तो अगर कुछ इश्यूज मसले रहें, क्योंकि देखिए पर्सनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं, हालांकि आप बहुत क्लैरिटी के साथ उनको डील करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन छोटे मोटे इश्यूज मसले रहेंगे। एंड कितना स्ट्रांगली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं वही डिटरमिन करेगा कि आप कितना इन चीज़ों को पॉजिटिवली डील कर पा रहे हैं। यानी कि you know पहले ज़माने में कहते थे ना कि भगवान आपका टेस्ट ले रहे हैं, तो एक तरीके से आप कितने कमिटेड हैं, आप कितने डिवोटेड हैं, इसका एक टेस्ट इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। और जितना आप इस टेस्ट में पास होंगे उतना ही चीज़ों को आसान करेंगे, और जितना you know आप इस टेस्ट में क्लियर नहीं हुए तो आप खुद को परेशान करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। नटशेल में बहुत ही कमिटमेंट और डेडिकेशन, डिवोशन के साथ चीज़ों को करें। अगेन पर्सनल फ्रंट में बहुत इम्पल्सिव ना हो और प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत इमोशनल ना हो। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of indigo and blue आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप over logical, over analytical, over critical हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, या फिर कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जिनकी ऐसी एनर्जीज़ हैं, और दोनों ही सिनारियों में थोड़ा सा चेक करके करेक्ट करना है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम हम खुद को तो चेक करके करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन सामने वाले को कैसे करें। I know सामने वाले को आप ज़्यादा कुछ भी नहीं कह सकते हैं, बट उनकी बातों से इफेक्ट ना हो, क्योंकि क्या होता है ना, जब कोई इंसान हमारे काम को लेकर या फिर हमारी किसी भी चीज़ को लेकर या अदरवाइज़ भी बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे होते हैं ना, तो कहीं ये चीज़ हमें इफ़ेक्ट करती है और हम परेशान होते हैं। तो जब हम अपने माइंड को ट्रेन कर लेते हैं कि बियॉन्ड द पॉइंट हमने परेशान नहीं होना, इंसान है कुछ तो असर होगा ही होगा, लेकिन फिर से कहूँगी अगर बियॉन्ड द पॉइंट हम इन चीज़ों से इफेक्ट ना हो तो ट्रस्ट में हम अपनी लाइफ को आसान करते हैं। तो फिर से देखिए जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि या तो आप बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं, यानी कि छोटी-छोटी सी चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा आप डीप में जा रहे हैं और बहुत हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को सोच रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी आपको शायद नेगेटिव ज़्यादा दिख रहा है, आपको गलत चीज़ें ज़्यादा दिख रही हैं और कितनी बारी हम खुद को लेकर बड़े बड़े क्रिटिकल हो जाते हैं, हमने ऐसे क्यों नहीं करा, हम ऐसे कर सकते थे, ये ठीक नहीं है, ये गलत है। तो देखिए कभी भी हम परफेक्ट तो हो नहीं सकते हैं और जब हम इस चीज़ को समझ लेते हैं और जो भी इम्परफेक्ट है उसको एक्सेप्ट करते हैं और जो भी हम चाहते हैं उसको बहुत डेडिकेटेडली करने की कोशिश करते हैं, तो फिर हम चीज़ों को आसान करते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल रखें क्योंकि king of swords government figure या फिर अथॉरिटेटिव फिगर को भी रिप्रेजेंट करते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि इन्हीं you know government figure या फिर अथॉरिटेटिव फिगर से आपकी इंटरेक्शंस हो रही हैं या फिर छोटे-मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं। कभी-कभी होता है ना हमारा प्रोफेशनल फ्रंट में कोई काम गवर्नमेंट से रिलेटेड अटका होता है और वो बन नहीं रहा होता है, हम थोड़े परेशान होते हैं, हम किसी you know government वाले बंदे से बात करने की कोशिश करते हैं, अपने काम को निकलवाने की कोशिश करते हैं, तो इस तरीके की भी एनर्जीज कुछ वर्गोस के लिए रह सकती हैं। ओवरऑल के लिए तो मैंने आपको बताया और इन चीज़ों को चेक करके करेक्ट करेंगे ये भी ठीक जाएगा, नहीं तो फिर थोड़ा सा देखिए आप परेशान होंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में ओवर लॉजिकल, क्रिटिकल, एनालिटिकल हो रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में ओवर लविंग, केयरिंग आप होते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट कोई इंसान भी हो सकता है जिनकी ऐसी एनर्जीज हैं। और देखिए कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। तो आपने दोनों ही फ्रंट्स में इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करना है, खासकर अगर आप ऐसी एनर्जीज पाएँ। प्रोफेशनल में मैंने आपको बताया, पर्सनल में अगर आप ओवर लविंग केयरिंग किसी भी खास इंसान को लेकर हो रहे हैं या अदरवाइज हो रहे हैं तो प्लीज़ फिर से कहूँगी इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। हार्ट और माइंड का बैलेंस ही एक आइडियल सिचुएशन होती है और दोनों ही फ्रंट्स में आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि over eating, drinking, merry making हो रही है किसी लव्ड वन के लिए। अगेन आप बहुत लव केयर महसूस कर रहे हैं और आप उनसे बात करना चाह रहे हैं, हो सकता है उनकी तरफ से उतना रिस्पॉन्स ना आपको मिल रहा हो, जो चीज़ आपको और ये चीज़ आपको परेशान कर रही है, आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है जैसे कि मैंने अभी बताया कि किसी और इंसान से ओवर लव केयर मिल रही है और ये भी आपको बॉदर कर रहा है, क्योंकि जब देखिए सामने वाला भी बहुत ज़्यादा ही प्यार करना शुरू कर देता है ना, तो हमें घबराहट होनी शुरू हो जाती है, एक प्रेशर सा महसूस होना शुरू हो जाता है।
तो इस तरीके की भी एनर्जीज हो सकती हैं, या फिर किसी लव्ड वन से किसी एक लविंग केयरिंग जेस्चर को आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आपको उनकी तरफ से बहुत एक लविंग केयरिंग रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा और थोड़ा सा इस चीज़ को लेकर आप परेशान हो रहे हैं। तो नटशेल में देखिए रिलेशनशिप्स, लव, केयर, प्यार, मोहब्बत पर्सनल फ्रंट में अहम रह रहा है और इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं जो कि आपको किसी लेवल पे थोड़ा सा परेशान करते हुए दिख रहे हैं। और इस चीज़ को अगर फिर से मैं कहूँगी आप चेक करके करेक्ट कर लेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Aries का कार्ड है और ये कार्ड कहता है it's time to take action. तो किसी भी चीज़ को लेकर आप बहुत टाइम से विजन क्रिएट कर रहे हैं, ख्वाब देख रहे हैं, सपने बुन रहे हैं, लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत clearly new moon in Aries का कार्ड आपको रिमाइंड करा रहा है कि अब समय है कि आप प्लीज़ एक्शन लें, क्योंकि अगर आपने एक्शन नहीं लिया तो फिर उस चीज़ को आप नहीं अचीव कर पाएंगे। क्योंकि कहते हैं ना, vision without action is nothing. जितना भी हसीन ख्वाब हो, जितना भी आपका अच्छा विजन हो, जितना भी अच्छा आपने विजुअलाइजेशन बोर्ड बनाया हो, जब तक आप उसके लिए कुछ कॉन्क्रीट लेवल पे करेंगे नहीं तब तक उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स। सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, या फिर पीछे किसी भी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो ऑल ऑफ अ सडन उसमें से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। बहुत स्पीड से अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना चाहते हैं, थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं, या फिर एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और आप कहीं उनके साथ अपनी स्पीड को मैच कर रहे हैं और in the process restlessness, anxiety भी हो सकती है। देखिए knight of wands is not a negative card, yes ये एक पॉजिटिव कार्ड है, लेकिन ये कार्ड साथ ही साथ ये भी बोलता है कि बहुत you know एक जल्दबाजी किसी चीज़ को लेकर रहती हुई दिख रही है। और देखिए हिंदी में कहते हैं ना, जल्दी का काम शैतान का काम, और जब हम इसी एनर्जीज़ के साथ चीज़ों को करते हैं तो जाहिर सी बात है हम अच्छे से समझ नहीं पाते हैं, सोच नहीं पाते हैं, ठीक से चीज़ों को करते नहीं हैं, फिर हम परेशान होते हैं। Not because कि कोई चीज़ ख़राब हो रही है, जस्ट because कि हम थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे थे। तो सबसे पहली चीज़ इस चीज़ को आपने चेक करके करेक्ट करना है। दूसरी बात, पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, change of place, change of location हो सकती है। और मैंने पहले आपको बताया कि आप ट्रैवल कर सकते हैं या फिर प्लान कर रहे हैं और एक मूवमेंट होती हुई दिख रही है। ग्रोथ, प्रोग्रेस आप चाह रहे हैं या फिर उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। तो ऑल इन ऑल ठीक रहता हुआ दिख रहा है, बट फिर से कहूँगी कि जल्दबाजी किसी भी चीज़ को लेकर ना करें, नहीं तो फिर आप बाद में परेशान होंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। पर्सनल फ्रंट में देखिए एंग्जाइटी और स्ट्रेस नेगेटिव सेंस में हो रहा है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि प्रोफेशनल फ्रंट में भी थोड़ी सी एंग्जाइटी, रेस्टलेसनेस हो रही है, बट वो नेगेटिव नहीं है। जैसे होता है ना कि पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं, एक एंथुजियाज्म है, एक एक्साइटमेंट है और उसको लेकर हम थोड़े से एंग्शियस हो रहे हैं, तो एक पॉजिटिव फिर से मैं कहूँगी रेस्टलेसनेस प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। पर्सनल फ्रंट में कहीं एक नेगेटिव रेस्टलेसनेस, नेगेटिव एंग्जाइटी रह सकती है। अब रीज़न सब लिब्रास के लिए डिफर करेगा, लेकिन द मून का कार्ड कहीं अंधेरे की बात करता है और हम सब जानते हैं अंधेरे में ना एक डर लगता है, स्पेशली जब आप अनजान जगह में हैं, आपको पता नहीं कि आपके आसपास क्या है। ऐसे में बिजली चली जाती है तो बहुत डर लगता है। और जब हम you know हमें पता ही नहीं कि आसपास क्या है और उठ के चीज़ों को करने लगते हैं तो फिर हमें ठोकर भी लगती है, हम गिरते भी हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं। मैं ये नहीं कह रही कि लिटरली बिजली चली गई, लिटरली आप अनजान जगह पे हैं, लेकिन जो एक फीलिंग होती है उस टाइम पे, वैसी फीलिंग इस वीक रह सकती है। और फिर से देखिए, ये एग्जाम्पल देने का मकसद यही है, शायद चीज़ों को लेकर आप क्लियर नहीं हैं, शायद कुछ फियर्स हैं, शायद you know confuse हो रहे हैं, और अगर आप इन्हीं चीज़ों पे वर्क करें तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़, अपने फियर्स को अपने ऊपर हावी ना होने दें। दूसरी बात, बहुत इमोशनल या फिर बहुत सेंटिमेंटल किसी चीज़ को लेकर ना हो और जितनी क्लैरिटी रखेंगे। देखिए, मैं हमेशा कहती हूँ ज़िंदगी बहुत आसान है, हम उसको कॉम्प्लिकेट करते हैं। हमें पता होता है कि ये रास्ता डिफ़िकल्ट है, ये चीज़ डिफ़िकल्ट है, फिर भी हम उसके पीछे जाते हैं, फिर भी हम उसी तरीके से चीज़ों को करना चाहते हैं। एंड ट्रस्ट मी, अगर हम थोड़ा सा भी पॉज करके चीज़ों को समझें ना, बहुत क्लियरली हमें समझ में आता है कि ये रास्ता डिफ़िकल्ट है, इसमें हमें परेशानी हो सकती है, हम फिर भी उस रास्ते को लेते हैं, फिर इन द प्रोसेस परेशान होते हैं और फिर हम अपनी किस्मत को कोसते हैं। तो थोड़ी सी भी अवेयरनेस रखेंगे, जो भी चीज़ आपको you know complicated दिख रही है या फिर आपको लग सक लगता है कि भाई इसमें इश्यूज हो सकते हैं, उसको आप इस वीक ज़रूर अवॉइड करें। जो चीज़ें आपको बिल्कुल सादा, सिंपल, आसान दिख रही हैं ना, उन्हीं को ही आप इस वीक करें या फिर उन्हीं में ही खुद को इन्वॉल्व करें या फिर वही रास्ता आप लें। एंड यकीन मानिए इस चीज़ का ख्याल रखेंगे, ये वीक बेहतर जाएगा, नहीं तो फिर आप परेशान होंगे।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फुल मून इन Aries का कार्ड है और ये कार्ड कहता है फायरी क्लाइमेक्स अप्रोचेस। तो जो भी चीज़ बहुत टाइम से आप कर रहे हैं, चाह रहे हैं और कहीं वो कंप्लीट नहीं हो रही है, वो एंड नहीं हो रही है, तो उसी से रिलेटेड एक you know बहुत एंथुजियास्टिक एक्साइटेड वाला क्लाइमेक्स रहता हुआ दिख रहा है। कहीं वो किसी किसी लेवल पे चीज़ें you know and होती हुई दिख रही हैं या फिर मैं कहूँगी क्लोज होती हुई दिख रही हैं या कंप्लीट होती हुई दिख रही हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ें बहुत up and down, in and out रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए मैंने एनर्जी लेवल पे बताया, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सब स्कॉर्पियोस के लिए डिफर करेंगी। ओवरऑल के लिए एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए ये नेगेटिव कार्ड नहीं है तो कुछ भी गलत नहीं हो रहा है। होता है ना कभी-कभी हम इतनी सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं, इतने सारे काम हमें एक साथ करने पड़ते हैं कि हम एक काम पे फोकस नहीं कर पाते हैं और हम कहीं you know वो एक स्टेबिलिटी नहीं महसूस कर रहे होते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि भाई आपको कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, आप टू माइंड्स में हैं, एक मन आपका कुछ और कहता है, दूसरा मन कुछ और कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कोई दिन आप बहुत एंथुजियास्टिक, एक्साइटेड फील कर रहे हैं जो भी काम आप कर रहे हैं, और किसी दिन उतना एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं है। तो देखिए मैंने सिर्फ आपको एग्जाम्पल्स दिए, ओवरऑल कहीं up and down, in and out चीज़ें होती हुई दिख रही हैं और किसी चीज़ को हो सकता है आप एक्सचेंज भी कर रहे हों। अब देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कभी-कभी होता है ना हम मनी का बहुत आदान प्रदान कर रहे होते हैं, इधर से जा रहा होता है, उधर से आ रहा होता है, तो इस तरीके की भी चीज़ें रह सकती हैं। फिर से जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा एक थकावट आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए मैंने बहुत ही जनरल लेवल पे के लिए कहा है कि थकावट महसूस कर रहे हैं, फिर से सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। ओवरऑल ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, इस वीक अगर आपको लग रहा था कि रिजल्ट मिल जाएगा, आउटकम मिल जाएगा, वो आउटकम, वो रिजल्ट नहीं मिलता हुआ दिख रहा है, थोड़े से मायूस हो रहे हैं, गिव अप करते हुए दिख रहे हैं और किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा हर्ट भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं। आपने एक कदम और लिया या फिर एक आपने अच्छा वाला इनिशिएटिव एक्शन और लिया तो फिर आप अपनी मंजिल मकसद को पा लेंगे। कहने का मतलब ये है कि अभी समय नहीं है कि आप गिव अप करें। और यहाँ पे मैंने एक बोला है, एक का मतलब लिटरली एक नहीं है, मतलब बहुत मंजिल मकसद के करीब है। थोड़ा सा एफर्ट इनिशिएटिव आपने बहुत फोकस्ड होके और लेना है और आप जो चाहते हैं उसको अचीव कर लेंगे। तो फिर से कहूँगी, आप गिव अप ना करें, आप मायूस ना हो, आप थक के बैठे ना, थोड़ा सा थक के आराम ले, आराम करना है, थक गए हैं आराम करना है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस थकावट में बिल्कुल ही you know बैठ ही ना जाएं कि जहाँ पे आपको लगे कि बस अब ये चीज़ तो हम अचीव ही नहीं कर सकते, अब तो ये हो ही नहीं सकता, अब छोड़ो जाने दो, ये थॉट्स ना आने दें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वैक्सिंग मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है what do you need to release. तो हो सकता है किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हो। अब मैं अगर आपके कार्ड्स देखूं तो पर्सनल फ्रंट में हो सकता है कि आप इस चीज़ को पकड़ कर बैठे हो कि भाई इस चीज़ को तो अचीव कर ही नहीं सकते, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, जाने दो ना, छोड़ दो ना। तो इस थॉट प्रोसेस को रिलीज़ करने की ज़रूरत है। कुछ के लिए कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है जो बहुत रिजिड है, जिसको लेकर आप बहुत फिक्सेटेड हैं, उसको रिलीज़ करने की ज़रूरत है। और कुछ के लिए हो सकता है कोई रिलेशनशिप है, कोई जगह है। अगेन देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, एंड when I से रिलेशनशिप तो मतलब इसका ये नहीं है कि आप उस रिलेशनशिप को let go ही कर दें, ये सिर्फ और सिर्फ वीकली रीडिंग है। मतलब इस वीक आप थोड़ा सा लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहें, यानी कि आप उतने एक्शन ना लें, आप इतने इनिशिएटिव ना लें, आप थोड़ा सा उस रिलेशनशिप को लेकर you know obsessive ना हो और पॉजेसिव ना हो। इस वीक के लिए आप उसको रिलीज़ करें। नेक्स्ट वीक तो देखेंगे क्या कार्ड्स आते हैं, क्या आपके लिए गाइडेंस है, बट इस वीक जिस भी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़े हुए हैं, क्लिंग हुक कर रहे हैं, उसको आप let go कर देंगे तो इस वीक को आप और बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहीं बहुत ही डिवोटेडली, बहुत ही डेडिकेटेडली अपने काम को करने की बात करता है। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि आप सिर्फ और सिर्फ काम पे फोकस कर रहे हैं, किसी और चीज़ पे आपका ध्यान ही नहीं है, क्योंकि इस वीक ये कार्ड रिवर्स है या तो इस तरीके की एनर्जीज हैं। और देखिए रिवर्स कार्ड का मतलब होता है कि ओवर ही डिवोशन, डेडिकेशन रह रही है, या फिर आप इस तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, अपने काम को करना चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। और दोनों ही सिनेरियो में देखिए लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, क्योंकि कोई चीज़ जितनी भी अच्छी हो, जब हम ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं तो कहीं हम उसको ख़राब करते हैं। इसी तरीके से देखिए, हार्ड वर्क बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम ओवर हार्ड वर्क करते हैं तब कहीं you know बाकी लाइफ के एरियाज़ नेग्लेक्ट करते हैं और फिर वो उन एरियाज़ में इश्यूज़ होते हैं जो कि हमारे प्रोफेशनल फ्रंट पे भी असर डालते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप ओवर हार्ड वर्क कर रहे हैं, ओवर सिर्फ और सिर्फ अपने वर्क पे ही फोकस कर रहे हैं, तो ज़रूर एक वर्क लाइफ बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करें, ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और अगर आप बहुत कोशिश कर रहे हैं you know hard work और डिवोशन डेडिकेशन के साथ अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को करने की नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वीक थोड़ा सा सब्र रखें, थोड़ी सी पेशेंस रखें। अगले हफ्ते नए कार्ड्स होंगे, नई एनर्जीज होंगी और हम देखेंगे कि चीज़ें कैसे जा रही हैं। बट इस वीक you know इस फेज़ में कैसे एक पीस ऑफ माइंड आप रख सकते हैं, यही चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा बॉदर ना करें, इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं you know emotions, feelings, love, care की बात करता है, किसी फ़ोन कॉल, मैसेज, इनविटेशन की बात करता है, जो कि अगेन एक हैप्पीनेस जॉय दे रहा है। तो या तो आप किसी के लिए अगेन मैं कहूँगी लव केयर महसूस कर रहे हैं, या फिर कोई आपका लव्ड वन की ऐसी एनर्जीज हैं और कहीं आप चीज़ों को लेकर इमोशनल सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आपको लगे बहुत इमेच्योर इमोशंस हैं, बहुत एक बचकाने तरीके से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। कुछ के लिए कोई यंग इंसान भी हो सकता है, अब यंग एज से भी हो सकते हैं और यंग अपनी समझ से भी हो सकते हैं, यानी कि थोड़े से इमेच्योर हैं, जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं या फिर जिनको लेकर एक लव केयर आप महसूस कर रहे हैं या फिर उनकी तरफ से आपको मिल रही है। Page of cups is a beautiful card. ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है, खासकर रिलेशनशिप्स की बात करता है। और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, message, phone call, email, invitation की बात करता है, इन्हीं से रिलेटेड जो हैप्पीनेस मिलती है उनकी बात करता है, लेकिन साथ ही साथ इमेच्योर एनर्जीज़ की भी बात करता है। तो अच्छा रहेगा ये हफ्ता। लेकिन अगर आपको लगे कि भाई आप इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक बचकाना सा एटीट्यूड हो रहा है, उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। या फिर से मैं कहूँगी कोई you know इंसान हो सकते हैं जो इमेच्योर हैं या फिर उम्र से छोटे हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, उनको लेकर या तो आप खुश हो रहे हैं या फिर वो आपको लेकर खुश हो रहे हैं, और इसी तरीके की एनर्जीज़ हैं। All in all personal front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए वैक्सिंग मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है the energy is gaining momentum. तो जो भी आप चाहते हैं उसी डायरेक्शन में कहीं एनर्जी मूव कर रही है और चीज़ें कहीं बढ़ती हुई दिख रही हैं। अब देखिए, नॉर्मली क्या होता है ना, इंक्रीज़ हो रही है कोई चीज़, हम बड़े खुश होते हैं, लेकिन क्या इंक्रीज़ हो रहा है ये बहुत अहम होता है। भाई you know abundance, abundance तो खैर है ही, उसमें तो कोई इंक्रीज़ और डिक्रीज़ है नहीं। जैसे होता है ना कि प्रॉस्पेरिटी इंक्रीज़ हो रही है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर नेगेटिव चीज़ें इंक्रीज़ हो रही हैं तो हमें परेशान भी करती हैं। तो यहाँ पर वैक्सिंग मून कहीं वैसे हम देखें तो पॉजिटिव चीज़ों की ही इंक्रीज़ करने की, इंक्रीज़ होने की बात करता है, यानी कि जो आप चाह रहे हैं उस डायरेक्शन में एनर्जी बहुत तेज़ी से मूव कर रही है और बढ़ रही है। बट इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है कि कोई ऐसी चीज़ जो आप नहीं चाह रहे हैं वो इंक्रीज़ हो रही है, और अगर ऐसा आपको भी लगे तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, यानी कि अपने आप को बहुत ज़्यादा उस डायरेक्शन में ना जाने दें या फिर you know बहुत ज़्यादा खुद को ऐसी किसी चीज़ में इन्वॉल्व ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं इमोशनली किसी खास चीज़ को लेकर या फिर अदरवाइज भी आप लो फील करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कोई खास रीज़न एक्चुअली में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। जब भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि आसपास सब कुछ बढ़िया है, किसी चीज़ की कमी नहीं है, कोई मेजर इशू, कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है। मैं इसलिए बोल रही हूँ मेजर क्योंकि छोटी मोटी प्रॉब्लम्स तो हमेशा ही लगी रहती हैं, कोई मेजर you know issue मसला नहीं रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन फिर भी आप हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे हैं, वो एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट नहीं है। कभी-कभी होता है ना, हमें लगता है कि मन बड़ा उचाट सा हो रहा है, किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, तो वैसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं। अब देखिए ये सब के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि करंट प्रोफेशन, you know, अगर आप जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं या बिजनेस से रिलेटेड भी कोई खास चीज़ आप कर रहे हैं तो उसको छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब देखिए ये पॉसिबल नहीं है कि आप बिजनेस ही छोड़ देंगे और ये भी पॉसिबल नहीं है कि आप जॉब छोड़ देंगे, बट जॉब में जो काम कर रहे हैं, और इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है कि वो बिजनेस, वो जॉब आप छोड़ना चाह रहे हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से छोड़ रहे हैं। तो नटशेल में ये कार्ड किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ने की बात करता है। कुछ के लिए देखिए टीम भी हो सकती है जिसको छोड़ना चाह रहे हैं या फिर छोड़ रहे हैं। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए आपका थॉट प्रोसेस, बिलीफ सिस्टम भी हो सकता है जिसको छोड़कर आप नए you know तरीके से काम करना चाह रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं और इन द प्रोसेस बहुत ग्रेट नहीं फील करते हुए दिख रहे हैं। आप देखिए कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, कुछ भी ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है। हमारी ही इमोशंस है ना, कभी बहुत हाई हम किसी चीज़ को लेकर फील करते हैं। When I say high it means कि हम बहुत एंथुजियास्टिक एक्साइटेड फील करते हैं और कभी-कभी हम उतना एंथुजियास्टिक एक्साइटेड नहीं फील करते हैं, तो वही एक फेज़ रहता हुआ दिख रहा है। और हम you know एक अवेयरनेस के साथ इस चीज़ को चेक करके भी करेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी कि इस रीडिंग से गाइडेंस ले, कैसे अपनी इमोशंस को बैलेंस कर सकते हैं, कैसे एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट ला सकते हैं, आप उस पर ज़्यादा फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द एम्परर का कार्ड है। तो पर्सनल फ्रंट में बहुत इन कंट्रोल आप हर चीज़ के लिए रहते हुए दिख रहे हैं और बहुत सिस्टमेटिकली, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। एक बहुत मैच्योर इमोशंस और फीलिंग्स या फिर मैच्योरिटी भी जो भी आप कर रहे हैं, चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई मेल फिगर है या फीमेल हैं जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज़ हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, बातचीत हो रही है और वो कहीं आपको मोटिवेट कर रहे हैं, इंस्पायर कर रहे हैं लाइफ में एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी लाने के लिए, बहुत सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को डील करने के लिए, या फिर आपकी खुद की ही एनर्जीज़ हो सकती हैं। और देखिए एम्परर कहीं अथॉरिटेटिव फिगर्स को रिप्रेजेंट करता है, गवर्नमेंट, पुलिस, इन जैसी you know figures को भी रिप्रेजेंट करता है। तो कहीं हो सकता है इन्हीं से रिलेटेड कोई काम आपको पड़ रहा है या फिर किसी भी रीज़न की वजह से आपकी इंटरेक्शन, बातचीत हो रही है। एंड यस, ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत ही you know एक कॉन्फिडेंस के साथ एसर्टिवली जो भी चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए यस ये भी हो सकता है कि कोई अथॉरिटेटिव फिगर की तरफ से काफ़ी आपके लिए सपोर्टिव एनर्जीज रह रही हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फुल मून इन Cancer का कार्ड है और ये कार्ड कहता है personal issue reaches sorry a personal issue reaches resolution. तो कोई चीज़ जो बहुत टाइम से आपको बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, रिजॉल्व ही नहीं हो रही थी, वो इस वीक किसी लेवल पे रिजॉल्व होती हुई दिख रही है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द वर्ल्ड. द वर्ल्ड का कार्ड सबसे पहली चीज़ आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ होने की बात करता है। अब ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप इंटरनेशनल मार्केट को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाहते हैं। और देखिए इसी से ही रिलेटेड या तो आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या फिर हो सकता है कि सिंपली एक सोच आपके मन में रह रही है, आप इन्हीं चीज़ों पे अपने मन में फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि वर्क से रिलेटेड आप लिटरली ट्रैवल कर रहे हैं आउट ऑफ द कंट्री और वीज़ा और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड you know काम रह रहे हैं, या फिर you know फिर से कहूँगी कि मैंने जो भी मेरे माइंड में आया आपको बताया, लेकिन आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ इस वीक रह सकती है। और दूसरी बात, ये कार्ड किसी चीज़ के कंप्लीट होने की, क्लोज होने की भी बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कोई एक फेज़ स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्लोज हो रहा है और नई नई बिगनिंग हो रही है, या फिर किसी चीज़ को एंड करके आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए ये एंडिंग बिगनिंग पॉजिटिव रहती हुई दिख रही है, क्योंकि वर्ल्ड का कार्ड कहीं you know completion की बात करता है और एक पॉजिटिव तरीके से कंप्लीट होने की बात करता है। किसी काम पे बहुत टाइम से वर्क कर रहे थे और वो कंप्लीट नहीं हो रहा था तो इस वीक कंप्लीट हो सकता है। ओवरऑल आपको अप्रिसिएशन मिलती हुई दिख रही है, रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है, टेक्नोलॉजी का ज़्यादा इस्तेमाल आप करते हुए दिख रहे हैं। आउट ऑफ द कंट्री जो भी लोग हैं उनसे हो सकता है इस वीक आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, या सिंपली you know ये भी आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड एक एक्टिविटी है जो इस वीक रह सकती है। ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। अब देखिए ये भी कार्ड कहीं आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड किसी एक्टिविटी के होने की बात करता है। तो कहीं मुझे बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है किसी ना किसी लेवल पे, या तो थॉट लेवल पे या इमोशंस के लेवल पे या फिजिकल लेवल पे आप आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई चीज़ करना चाह रहे हैं या फिर कोई सोच या कोई चीज़ रहती हुई दिख रही है। और स्पेसिफिकली टू ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड को देखें तो कहीं you know, अ, जो भी आपका गोल है, मकसद है पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड, उससे रिलेटेड नेक्स्ट लेवल पर चीज़ों को लेकर जाना चाह रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है। और हो सकता है कि किसी के साथ मिल के कोई काम करना चाह रहे हैं या फिर जो भी आप पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं या मैं कहूँगी जिसकी शुरुआत आप करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड किसी की तरफ से काफ़ी एक सपोर्टिव एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं, कोऑपरेटिव एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं।
ऑल इन ऑल ये पूरा ही हफ्ता काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट में एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी रहता हुआ दिख रहा है और इसी एंथुजियाज्म के साथ आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए न्यू मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है a new start is coming. तो देखिए हमने दोनों ही फ्रंट्स में देखा कि किसी ना किसी लेवल पे आप आगे बढ़ रहे हैं और प्रोफेशनल फ्रंट में तो बहुत ही क्लियरली मैंने कहा कि एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है और कहीं गाइडेंस का कार्ड या फिर इन जनरल की एनर्जीज का कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म कर रहा है कि कोई नई चीज़, कोई नयापन या फिर से मैं कहूँगी कोई न्यू स्टार्ट इस वीक किसी भी फ्रंट पे, पर्सनल कुछ के लिए, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहती हुई दिख रही है और आप थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, यानी कि बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब पाइसेस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि पीछे आपने बहुत मेहनत करी, बहुत एफर्ट किया और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो आराम करना बनता है। कुछ के लिए हो सकता है कि इतना मोटिवेटेड आप नहीं फील कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा बैक सीट, बैक स्टेप लेकर आप you know चीज़ों को और ज़्यादा समझना चाह रहे हैं और ज़्यादा अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले एक प्रॉपर प्लानिंग आप करना चाह रहे हैं। रीज़न जो भी हो, four of swords is not a negative card, but yes ये कार्ड कहता है कि बहुत कुछ हलचल नहीं हो रही है, बहुत कुछ एक्टिविटी नहीं हो रही है, थोड़ा सा जैसे बोलते हैं ना हम कि ठंडा सा है माहौल, बहुत ज़्यादा एक you know again activities नहीं होती हुई दिख रही हैं फॉर what ever reason. और आप फिर से मैं कहूँगी या तो आराम करना चाह रहे हैं या फिर प्लानिंग करना चाह रहे हैं फ्यूचर की और थोड़ा सा रेस्ट करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो किसी चीज़ को लेकर ओवर एंथुजियाज्म, ओवर एक्साइटमेंट है या फिर you know enthusiasm excitement कहीं लो रहता हुआ दिख रहा है। या तो बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं।
और दोनों ही सिनारियों में एक बैलेंस रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी चीज़ जितनी भी अच्छी हो, ज़रूरत से ज़्यादा हो या ज़रूरत से कम हो, तो हमें परेशान करती है। तो देखिए, अपने एनर्जी लेवल्स को ज़रूर मेंटेन करें। और कहीं यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, तो कोई फीमेल भी हो सकती हैं जिनकी तरफ से आप कुछ you know एक पर्टिकुलर रिस्पांस चाह रहे हैं या फिर सपोर्ट चाह रहे हैं या कोऑपरेशन चाह रहे हैं, और उस तरीके से उनकी तरफ से एक सपोर्ट कोऑपरेशन आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है जिस तरीके से आप चाह रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए, अगर थोड़ा सा एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट और इन्हीं चीज़ों पे आप वर्क कर लें तो ये भी ठीक ठाक जाएगा, क्योंकि again queen of wands is not a negative card. क्या होता है ना, जब हम ओवर एंथुजियास्टिक हो जाते हैं तब भी हम इम्पल्सिव होते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कह देते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कर देते हैं, फिर बाद में हमें लगता है ओ हमने ऐसा क्यों कहा, और हमें उस टाइम पे नहीं समझ में आ रहा होता है। और जब लो होता है एंथुजियाज्म तो भी हम बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे होते हैं। तो सिर्फ इन चीज़ों पे वर्क करने की ज़रूरत है। और फिर से देखिए, किसी फीमेल का रोल रह सकता है, किसी फीमेल से या फिर मेल भी हो सकते हैं जिनकी you know feminine energies हैं, उनकी उनका भी किसी लेवल पे रोल रह सकता है। और कहीं देखिए, या तो उनकी वजह से एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है थोड़ा सा, या you know आपकी कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं उनसे और उस तरीके से वो आपकी एक्सपेक्टेशंस को नहीं पूरा कर पा रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Scorpio का कार्ड है और ये कार्ड कहता है वर्क थ्रू your fears. तो देखिए, हम सब लोग ही किसी ना किसी लेवल पे किसी ना किसी चीज़ को लेकर एक you know fear महसूस करते हैं। तो यहाँ पर पाइसेस में सिर्फ आपको नहीं कह रही हूँ, मैं ह्यूमन माइंड की बात कर रही हूँ। और जब ये फियर्स हमारे ऊपर हावी हो जाते हैं तो फिर हम चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करते हैं, परेशान होते हैं। और कभी-कभी कोई you know ऐसी सिचुएशन ही नहीं होती है परेशानी वाली, लेकिन हम परेशान होना शुरू कर देते हैं, हम एक वर्स्ट आउटकम इमेजिन करना शुरू कर देते हैं, उसको रियल मानना शुरू कर देते हैं और फिर अगेन मैं कहूँगी खुद को टॉर्चर करते हैं। तो अगर आप अपने फियर्स, इनसिक्योरिटीज़ को डील कर लें पॉजिटिवली, इनको अपने ऊपर हावी ना होने दें, इनको ओवरकम कर लें, तो इस वीक को आप और ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।